सब में तू देखने हो बोलल हो कि कतना में मास्टरबा है लेकिन बचबा के है। उ जे जानकार जे जानकार होतो न तोहरा बारे में कि आ रहले है ओकरा में दस बीस गो बच्चा के बोला करके उ मैडम रखने होतो।
तो सुनते सरकार सर
हाँ, मैडम भी आते हैं दोनों, लेकिन बच्चा भी नहीं करते हैं।
तो सबसे बड़ा सवाल यहाँ पर यह है कि टीचर भी प्रेजेंट रहते हैं लेकिन तो टीसीया कैसे मिलेगा? प्राइवेट स्कूल में कैसे देगा टीसीया?
वो है आठ दिन में एक दिन आके हाजिरी दो।
है कितने दिन ये स्कूल ये खुलता है, कितने दिन ये बंद रहता है, ये तो आप जरूर देखते होंगे, ये जानते होंगे।
जैसे देखो यहाँ जितना स्कूल जे जितना भी सरकारी हुआ, सरकारी में बुतरुआ जाए के लिए तैयार नहीं।
आखिर रीजन क्या है कि सब बच्चे जाने के लिए तैयार इस सरकारी स्कूल में नहीं है?
जितना भी सरकार दलको कुल मूर्खबा के बहाल के तो पढ़ाई पढ़ाई पढ़ेबे न करो तो जैतो की हमरो बुतरू हले।
अभी मैं चानन प्रखंड के गोहरी ग्राम पंचायत में हूँ और यहाँ से मैं आपको एक अजूबा चीज़ दिखाने वाला हूँ। वो अजूबा क्या है, आज कौन सा पर्व है, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। फिर भी ये लोग क्लास बंद कर, जो मेरे पीछे देख रहे हैं, ये क्लास बंद पड़ा हुआ है। जैसे लगता है आज दो अक्टूबर है, महात्मा गांधी जी का जयंती है, उसके कारण से ये बंद लोग बंद करके अपना जो है घर में बैठ एसी का हवा ले रहे हैं, मज़ा ले रहे हैं, है ना। तो आइए हम इनसे कुछ यहाँ पे ग्रामीण हैं उन्हीं से जानेंगे और जानने का भी प्रयास करेंगे कि आखिर ये स्कूल क्यों बंद है, कैसे स्कूल चलता है, क्या बच्चा पढ़ाई करते हैं कि नहीं पढ़ते हैं, क्या खाना मिलता है या नहीं मिल पाता है, क्या पर यहाँ पर व्यवस्था है, सभी चीज़ हम जानने का प्रयास करेंगे। आइए हमारे साथ बने रहिएगा। चलिए यहाँ पर कुछ ग्रामीण है, हम इन्हीं से जानने का प्रयास करेंगे। थोड़ा सा चाचा अपना नाम बताइए, क्या हुआ आपका?
हमरा ना हम तो लखन ज़्यादा होले, हम तो मूर्ख ही।
चलिए तो ये बता रहे हैं इनका लखन यादव, जैसे ये आपका ये स्कूल है, ये सरकारी स्कूल है, ये जनता का स्कूल है, ये स्कूल क्यों आज बंद है?
अब की बंद है नहीं है वो हम की कह सकियो, शिक्षा वाला न जानते सरकार है।
शिक्षा, चलिए आपका कहना बिल्कुल सही है, लेकिन आप ग्रामीण है, कितने दिन ये स्कूल ये खुलता है, कितने दिन ये बंद रहता है, ये तो आप जरूर देखते होंगे, ये जानते होंगे।
जैसे देखो यहाँ जितना स्कूल जे जितना भी सरकारी हुआ, सरकारी में बुतरुआ जाए के लिए तैयार नहीं।
आखिर रीजन क्या है कि सब बच्चे जाने के लिए तैयार इस सरकारी स्कूल में नहीं है?
जितना भी सरकार दलको कुल मूर्खबा के बहाल के तो पढ़ाई पढ़ाई पढ़ेबे न करो तो जैतो की हमरो बुतरू हले आमे हमरो एगो बेटी पचमा में आ ई सरकारी में आ प्राइवेट में चौठा में पढ़ाई, लेकिन स्कूलबा जाए के लिए आवे के लिए तैयार नहीं है।
तो देखिए सुन सुनिए, पहले मेरा बात को सुनिए।
काहे?
अगर मान लीजिए ठीक है, हम आपका कहना सही है कि पढ़ाई नहीं होता है तो बच्चा।
माँ आपका भी ये भविष्य यहाँ पर नहीं बनाया जा सकता है, सिर्फ यहाँ पर बच्चों का नामांकन हो सकता है, खाना मिल सकता है, लेकिन यहाँ पर भविष्य नहीं बनाया जा सकता है।
तो वैसे वही
अगर आपको भविष्य बनाना है तो आप प्राइवेट स्कूल में पढ़िए, तभी जाकर आपका भविष्य बनेगा, अन्यथा भविष्य नहीं बनेगा। तो प्राइवेट स्कूल में जो पोतवा पोतिया है तो टीसिया कैसे मिलेगा? प्राइवेट स्कूल में कैसे देगा टीसिया?
वही आठ दिन में एक दिन आके हाजिरी दो। आठ दिन में एक दिन हाजिरी दो।
कि हम यहाँ पर पढ़ते हैं।
हाँ। और वही आठ दिन में एक दिन हिसाब करो।
अच्छा, खाना वाना मिलता है आपका जो बच्ची आती है पढ़ने के लिए?
खानमा तो मिलो है आठ दिन में एक दिन। जे जे दिन स्कूल आते वही दिन ना खानमा मिलती।
मतलब सब कहने का मतलब आपका है कि सप्ताह में एक दिन स्कूल खुलता है तो एक दिन खाना मिलता है, और बाकी दिन सब बंदे रहता है।
हाँ स्कूल तो खुलता है, मैडम भी आते हैं दोनों, लेकिन बच्चा भी नहीं करते हैं।
तो सबसे बड़ा सवाल यहाँ पर यह है कि टीचर भी प्रेजेंट रहते हैं लेकिन बच्चे आखिर बच्चा क्यों नहीं आते हैं, वो भी ये बता दिए कि यहाँ पर पढ़ाई लिखाई होता ही नहीं है, यहाँ पर भविष्य बनेगा ही नहीं, तो बच्चा आएंगे क्यों? तो जब बच्चा अगर नहीं यहाँ पर आएगा तो कल के डेज में
कोई भी स्कूल में सब में तो देखने हो बोलल हो कि कतना में मास्टरबा है लेकिन बचवा क्या है।
तो सुनते सरकार सर
जे जानकार जे जानकार तो तोहरा बारे में किया रहले है ओकरा में दस बीस गो बच्चा के बोला करके उ मैडम रखने होतो। हम झूठ नहीं बोलाइयो।
तो बच्चा का सुनते हैं कि सरकार देता है, पैसा देता है, ड्रेस के लिए देता है, तब अब बच्चा जब अबे नहीं करेगा तो ड्रेसवा कहाँ से आएगा?
ड्रेस पर आवे तो सरकार के खतबा में आप भेज दे है, बांटा हले अब अब देखाइए खतबे पर भेज दे है।
हाँ, सरकार का तो नियम यही है कि अब आपके हाथ में नहीं देंगे, गार्जियन से किसी भी पेरेंट्स के हाथ में नहीं देंगे, क्योंकि बच्चे का पैसा वो खर्च कर देते हैं, तो बच्चा का वो खाता में ही पैसा चला जाता है, तो बच्चा अबे नहीं करेंगे तो सरकार खाता में कैसे भेजेंगे?
तो जे बतैलियो ने साहब वो उतने बताओ यार की हो भाई। मैडम तो आवा है लेकिन
यहाँ जो है सर मैडम अबे नहीं करता है, एको दिन नहीं आता है।
अच्छा,
कल आया है कि चेकिंग आ रहा है, यही वजह से कल आया।
आय मालूम ही नहीं हो तो हर बारे में दैतो कहाँ से।
बुध के बुध बोलता है कि चेकिंग आएगा, बुध के बुध सब।
आप सोच लीजिए इस स्कूल का क्या हाल है। अब बताइए रेलें कि नहीं रेलें, आज कौन सा जन्मदिन था या कौन सा पर्व था मैडम के लिए जो यहाँ पर आज स्कूल बंद करके वो पर्व का मना रहे हैं। अब बताइए यहाँ पर बच्चों का भविष्य खतरे में है और बच मैडम अपने एसी का मौज ले रहे हैं। अब बताइए यहाँ पर है बच्चे यहाँ पर पढ़ेंगे कैसे? ना यहाँ पर देखा जा रहा शौचालय की व्यवस्था है, ना तो पानी का व्यवस्था है, ना चा, ना तो रोड की व्यवस्था है, ना चापाकल की व्यवस्था है, तो बच्चे आखिर कैसे भेजेंगे, कैसे आएंगे बच्चे पढ़ने के लिए? आखिर कुछ होगा व्यवस्था तभी तो बच्चे आएंगे, जब व्यवस्था ही नहीं होगा तो बच्चे कहाँ से आएंगे? जरा देखिए स्कूल में कैसे ये प्रथम वर्ग का क्लास है और ये क्लासवा में जरा देखिएगा कि कैसे ताला बंद करके चला गया है, जैसे लगता है आज जो है ना गांधी जयंती था, उसी के कारण से ये बंद है पड़ा। सेकेंड में आइएगा, कार्यालय है, है ना, कार्यालय यानी ऑफिस है, इसी में मैडम रहती हैं, मैडम भी ताला मार के गायब हो रहे हैं। अब इधर देखिएगा तृतीय वर्ग है, इसमें भी वही हाल है, सभी में ताला मार दिया गया है, तो बच्चा आएंगे पढ़ने के लिए कैसे? अब हम आपसी से पूछना चाहते हैं शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी जी, ऐसे लगल रहेगा स्कूलबा में तो कैसे बच्चा पढ़ेगा, ये जरिए हमको बताइए। नीतीश कुमार जी कहते हैं कि सर्व शिक्षा अभियान सब पढ़े सब बढ़े, तो यहाँ पर जब ताला लगल रहेगा तो बच्चा कैसे पढ़ेगा, ये हमको बताइए। जब खुलेगा ही नहीं तो बच्चा का भविष्य कैसे बनेगा? जब मैडम आएगी ही नहीं तो बच्चा का क्या भविष्य बनेगा? उसके बाद और भी देखिए यहाँ पर वर्ग द्वितीय का भी है, फिर वही उसका भी यही स्थिति है, यहाँ पर भी अंदर से लगता है ताला लगा दिया गया। अब सोचिए कहीं किसी किसी रूम में, किसी एक रूम में आगे से ताला लगता है तो किसी रूम में दूसरे यानी अंदर से ताला लगता है, या फिर ये भी हो सकता है कि एक ही रूम होगा, मिक्स रूम होगा, तो वो अंदर से ही ताला मार दिए हैं। मैडम और मास्टर को रेले की छोड़ दें, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन यहाँ पर जो चाचा बता रहे थे कि यहाँ पर मैडम एक दिन आती है और बस उसके बाद आती ही नहीं है। कुछ ग्रामीण और भी हैं, उनसे भी हम जानने का प्रयास करेंगे। फिलहाल हमारे साथ बने रहिएगा। भाग क्यों रहे हैं? अरे भाग क्यों रहे हैं बताइए, भागिए नहीं, कुछ हम पूछेंगे। अच्छा बताइए, इस स्कूल में कितने दिन पढ़ाई होती है?
इसमें तो पढ़ाई होती है, कभी कभी मास्टर नहीं आता है अकेला के कारण दो गो मास्टर है तो कहाँ से आएगा? पढ़ाई तो होबे करता है।
सुने कि यहाँ पर बच्चा भी नहीं आता है।
नहीं, बच्चा आता है, जिससे बच्चा आता है। अब ये इतना बड़ा भी बच्चा है, इसने धरा है, बच्चा तो है, पचास साठ बच्चा है यहाँ, लेकिन डेली का स्कूल नहीं लगता, उसी के कारण कुल ट्यूशन जा रहा है।
हम्म हम्म। मतलब डेली स्कूल नहीं खुलता तो जैसा कि इनका भी वही, आपका नाम क्या हुआ?
नहीं। भरत।
जैसा कि ये बता रहे थे भरत जी कि जब स्कूल खुलता ही नहीं है पढ़ते दिन तब बच्चा कहाँ से आएंगे पढ़ने के लिए। बिल्कुल सही कहना है, जब स्कूल ही नहीं खुलेगा तब बच्चा यहाँ पर बैठकर सिर्फ गाना गाने आएगा और कि ए बी सी डी लिखने आएगा। जरा आप आप ही बताइए, अब मैडम के ऊपर क्या मन में चल रहा है या क्या हो रहा है। हो सकता है मैं अगले दिन उसको स्पॉट में पकड़ूं तो ज़्यादा बेटर रहेगा। फिलहाल मैं अभी इतने लोगों के बीच मैं पकड़ लिया हूं कि स्कूल बंद है, जबकि आज कोई ऐसा दिन नहीं है कि आज स्कूल बंद करने का निर्देश है। फिलहाल इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और इस वीडियो को।